कि हैं लाइज एबाउट अज इन आवर इंफैंसी और चाइड़ुल बच्पनी में समझदो हम स्वर्ग में रहे हैं बच्चे को कुछ नहीं पता कहां से क्या आ रहा है क्या खाने को आ है कहां से आ रहा है उसे कुछ नहीं पता उसे कोई चिंता नहीं किसी प्रकार्टी तो यह चिंता का किसी प्रकार्टी ना होना ही स्वर्ग बच्चे तो ज्यादे तर स्वर्ग में ही निवास करते हैं स्वर्ग जैसा ही उनको मैसूस होता है तो कि उनको सब प्यार करते हैं को उन्हें से नराज भी नहीं होता तो वो ज्यादेतर वो बहुत ही अच्छा मैसूस करते हैं और उन्हें कोई चिंता भी नहीं होती कि आज मैं ट्रांसलेशन ले रहा हूं यह इसका तीसरा भाग है इसका ट्रांसलेशन जो है वो बहुत इंपॉर्टन चीज है यानि ट्रांसलेशन अगर आप खी गए तो आप अंग्रेज हो गए फिर आपको शब्द कोश्की तो जरूत है शब्द संग्रेया आपका वाकबलरी स्टॉम होनी चाहिए फिर आपको कुछ कोई डर नहीं है ट्र ट्रांसलेशन की सारी बातें बटाओंगा जिसंज से के आप समझ सके हैं उसको और फिर उठके बाद बोल सके हैं लेकिन आप थोड़ा ये ध्यन करें पढ़ें तो कोई समस्या नहीं है ये आसान है सब कुछ बहुत आसान है देखें हम या पहला नियम है ट्रांसलेशन बनाने का आज का पहले मैं कई पता चुका हूं आज का पहला नियम है यदि ऑल्डो या दो के बाद यट ना भी लगे तो जो कौमा लगाते ह हम उसका अर्थ फिर भी होता है जैसे कभी कभी सेंटेंस में आप देखेंगे कि यट लगा हुआ है कभी देखेंगे उसकी जगे कौमा है तो आप कन्फूज हो जाएंगे इस कन्फूजन को दूर करने के लिए मैं फिर बताता हूं ऑल्डो ही इस पूर यद्यभी वह गरी लगाया नहीं जट लगाते या ना लगाने से क्या फरफ पड़ता है इसकी जगें हम जट की जगे कौमा लगा सकते हैं और कौमे का अर्थ ही फिर भी हुआ कौमे का जो अर्थ निकलेगा वह फिर भी निकलेगा अब देखे, although he is poor, यद्य भी बहुत गरीब है, वह गरीब है, he is honest, फिर भी वह इमानदार है तो एक चीद और मैं बताना चाहूंगा, कि एक शब्द है कॉमा और दूसरा शब्द है कॉमा ये कॉमा जो है, जिसमें डबल M लगा हुआ है, वो अर्ध विराम के लिए आता है, इसकी हिन्दी है, अर्ध विराम, कॉमा अर्थात ऐसा चल लगा, और C, O, M, A, कॉमा ये बेहोशी को कहते हैं, यानि वो कॉमे में चला गया है, वह कॉमे में चला गया है, ऐसे कहते हैं न ह कॉमा बेहोशी में चला गया है, कॉमा और कॉमा, बेहोशी वाले में एक M है, और अर्ध विराम वाले में दो M है, ये दोनों में अंसर है, तो इसका मुझे अंसर बताना था, जो मैंने आपको बता जिया, और कॉमा का अर्थ क्या है, फिर भी, ये हमने नहीं लगाया, फिर भी कॉमा का अर्थ भी, ये ही होगा, अर्था फिर भी, अगला नियम क्या है junior, senior, superior, inferior I, O, R, इनके आखीर में आ रहा है सबके आखीर में I, O, R आ रहा है इनके साथ कभी then का प्रियोग नहीं होता T, H, A, N, अपिक्षाकरत के लिए then का प्रियोग होता है लेकिन इसमें अपिक्षाकरत के लिए two का प्रियोग होगा टी ओटू लेकिन वहां पर अपेक्षा करें इसका अर्ण से होगा अर्थ होगा शे टू का अर्ण से अर्ण से आएगा अब पेच्छा करते हैं, say, he is senior to you, वह तुमसे senior है, वरिष्ठ है, तो यह से शब्द का अर्सत देगा, तू यहाँ पर, नियम नमर तीन, who, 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 who माने कौन, यह अर्सत सब जामते हैं, who का अर्स जो भी होता है, और जिसने भी होता है, और कौन भी होता है, तीनों अर्सत होते हैं इसी की, जो या जिसने, या कौन, तो कौन लगाकर कि जहां हम बोलते हैं, who शुरू महीं आएगा, जैसे who are you, आप कौन हैं, इस तहरी की से बोलते हैं, अब जो कार से देने वाला सेंटेश बताऊंगा, the boy, लड़का, वो लड़का, who came here, जो यहाँ आया, is my friend, मेरा दोस्त है, जो यहाँ आया, who came here, जो यहाँ आया, तो who कार यहाँ पर क्या है, जो, who came here, is my friend, मेरा दोस्त है, तो who का अर्थ समझना ट्रांसलेशन में बहुत आउश्च है, जो मैंने बता दिया है आपको, अब है नियम चार, लेस्ट का अर्थ, ट्रांसलेशन में बहुत महद पूर्ण शब्द, L-E-S-T, शोटा सा शब्द लेकिन अर्थ बढ़ा है, कहीं ऐसा नहो कि इसका अर्थ है, कहीं ऐसा नहो कि आप गिर जाओ, आप फेल हो जाओ, इस प्रकार का अर्ष देता है यह कहीं ऐसा ना हो कि तुम गिरपड़ो कहीं ऐसा ना हो कि तुम ठिसल जाओ कहीं ऐसा ना हो कि तुम ठेलो जाओ यह जन्रली बोला जाता इसकी अंग्रेजी होती है लेस्ट लेस्ट के आगे एक नियम है और वो नियम यह है कि लेस्ट के बाद शुड का प्रियोग जरूरी है शुड का प्रियोग अगर नहीं होगा तो सैंटेंज गलत है इसके बाद शुड का प्रियोग होता है जैसे वर्क हार्ड महनत करो लेस्ट यू शुड फेल कि तुम कहीं फेलना हो जाओ कहीं तुम कहीं ऐसा नहों कि तुम फेल हो जाओ वर्क हार्ड महनत करो कहीं ऐसा नहों लेस्ट यू शुड फेल कहीं ऐसा नहों कि तुम फेल हो जाओ यहाँ पर शुड़ का अर्थ चाहिए नहीं है वैसे शुड़ का कौन अर्थ ही जो है साधारन अर्थ जो है वो चाहिए है लेकिन यहाँ पर शुड़ का अर्थ चाहिए नहीं है तो यह मुझे बताना था अब नियम पांच है बेहत और शक्सारे नियम बहुत जरूरी है इस या weather का अर्थ अगर नहीं होता निम्न वाक्यों में बलकि क्या होता है की क्या जायतर जिन sentences को हम direct से indirect में बनाते हैं तो उनमें इसका प्रियोप होता है पूछेने वाले यानि question वाले जो direct से indirect बनते हैं उनमें ऐसा होता है he asked me if या weather किसी चीज का भी प्रियोग कर लो he asked me उसने मुझे से पूछा if या weather किसी का भी प्रियोग कर सकते हैं इसलिए मैंने बरावर में लिख दिया है weather if या weather रामा राम गुर्ड गोदेर की क्या ही आदमी if की क्या यहाँ पर इफ का अर्थ अगर नहीं है यदि नहीं है बलकि की क्या है जब direct से indirect बनाते हैं तो यह समझ लिए कि वो जो वाक्य हैं जिनमें क्या से अंग्रेजी बनती है जैसे am I correct am I correct तो इस प्रकार की जो sentence होते हैं क्या से बनते हैं तो उसको जब indirect में हम बनते हैं तो क्या करते हैं हम कि इफ से उसकी अंग्रेजी बनाते हैं कि आज़नी इस वेजर किशिकाइप प्रियोग कर लिए राम वुड गो दियर उसने मुझे से पूछा कि क्या राम वहां जाएगा उसने मुझे से पूछा कि क्या राम वहां जाएगा मेरे कहने का अर्थी यह है कि यहां पर इफ का अर्थ अगर नहीं हो करके की क्या है तो यह जरूरी नहीं कि इफ का अर्थ अर्थ जो है हर जगे अगर या यदि हो यहाँ पर इसका अर्थ की क्या है यह मुझे में लिग बताना था अब नियम छे है Whether Whether के साथ यदी और नौट आयत तो इसका अर्थ होता है की अब फिर बदल गए वेदर वेदर का अर्थ अभी तो की क्या था और अभी है की जैसे I do not know Whether he will come or not मुझे नहीं पता I do not know मुझे नहीं पता Whether he will come or not वो आएगा के नहीं मुझे नहीं पता तो इस परकार का जो अर्थ है वो वेदर के साथ इसमें देखें आप I do not know मैं नहीं जानता I don't know short में कहते हैं I don't know Do not को don't बोलते हैं short में I do not know Whether he will come or not की वो आएगा के नहीं I do not मुझे नहीं पता मुझे नहीं पता की वो आएगा या नहीं Whether he will come or not तो इस का अर्थ यहाँ पर की से लग रहा है वेदर का अर्थ और इस परकार से यह sentence के नियम है जो बताए जाने चाहिए और मैंने बताए हैं अब इस sentence पर दोवारा आना चाहता हूँ मैं If यह वेदर वाला देखें He asked me तो यह किसका indirect बना यह देखना है तो जब हम sentences वो वाले लेते हैं जिनमें क्या शब्द पहले प्रिक्ट होता है तो सहायक किरिया शुरू में आ जाती है सहायक किरिया शुरू में आ जाती है उन sentences के जिके sentence के हिंदी में क्या शब्द का यूज होता है प्रारम में तो यह वाले sentence है He asked me उसने मुझे से पूछा अब जैसे He said to me यहाँ पर जो original sentence ही indirect है That sentence का है He said to me Will Ram go there Will Ram go there उसका यह indirect है देखें He asked me बगल जाएगा said He asked me If तो ऐसे sentences में क्या होता है जो सायक किरिया से बगते हैं Will ya said का शुरू में प्रियोग करके तो उन sentences में If ya weather का प्रियोग किया जाता है inverted commas हटा कर If ya weather शुरू में ही आ जाएगा He asked me He asked me अब will का would हो जाएगा Will का would हो जाएगा जो बीच में चला जाएगा यहाँ पर Will सब्द से पहले अर्था जहाँ पर will लगा हुआ था वहाँ पर if ya weather यूज हो जाएगा और sentence बन जाएगा Ram would go there Will Ram go there का क्या बनेगा If Ram would go there Will का would हो जाता है जाएगा शूर्ड हो जाता है लेकिन करता के हिसाब चोबता है जैसा करता होगा तो यह मुझे बताना था यह आपकी समय में आगया होगा डारेक्ट इंडारेक्ट वाला sentence होने के कारण मैंने इसकी व्याक्षा दी अब मैंने जो बताना है वो है एक वाक्षी जो मैं अन्त में देता ही हूँ मैं इतना पागल नहीं हूँ कि तुम पर विश्वास कर लो यह एक ऐसा sentence है बहुत ही common है यह मैं जितने भी कुछ वाक्षी मैं शुरू में बोलता हूँ वो यदि explanations जो देते हैं BA और MA की अंग्रेजी में वो explanations में बहुत आरहांज से डिये जा सकते हैं और बढ़ीघ़ explanation कहलाएगा English में जो literature होती है इसमेंstill explanations में वो आप आरहांज से लिख सकते हैं BA मे भी और MA मे भी वो बहुत ही काम के हैं और उनका यूजट कूप किया जा सकता है explanation में आपका explanation बहुत बढ़िया कहलाएगा ऐसे ही मैं पिछ sentence ये अनवाद के बाद भी बताता हूँ एका sentence लेकिन वो अच्छा होगा जो जनरल भाषा में हम बोलते हैं और हम उसकी अंग्रेजी नहीं जान पाते ऐसे sentence को मैं दे देता हूँ तो मैंने आज दिया है इस वीडियो में मैं इतना पागल नहीं हूँ कि तुम पर विश्वास कर लूँ ये आम तोर पर बोले जाने वादा sentence है तो इसकी अंग्रेजी कैसे बनेगी बताता हूँ I am not so much of fool मैं इतना पागल नहीं हूँ I am not so much of fool that की I trust you मैं तुम पर विश्वास कर लूँ फिर से देखें I am not so much of fool मैं इतना पागल नहीं हूँ मैं इतना मूर्ख नहीं हूँ कि तुम पर विश्वास कर लूँ that I trust you trust माने विश्वास करना यकीन करना फिर देखें I am not so much of fool मैं इतना मूर्ख नहीं हूँ कि तुम पर यकीन कर लूँ that I trust you कि मैं तुम पर यकीन कर लूँ विश्वास कर लूँ भरोसा कर लूँ तो यह यदि मेरी वीडियो है आज की यदि आपको पसंद आ रही हो तो लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करेंट गडब्लेस यू थैंक्यू वर्यमुच करेंगे रहुच